तो बच्चों, इलेक्ट्रिकल चार्ज डिस्कस कर लेने के बाद अब हम कोलाइडल सॉल्यूशन की सेकेंड प्रॉपर्टी स्टडी करने जा रहे हैं, जिसका नाम है Coagulation. इसे flocculation भी कहते हैं और ये precipitation भी कहलाता है। मतलब ट्रू सॉल्यूशन में, ट्रू सॉल्यूशन में जो चीज precipitation होती है, कोलाइडल सॉल्यूशन में उसी फिनोमिना को Coagulation कहते हैं। तो चलिए समझा जाए Coagulation क्या होता है। आप लोगों ने अभी फर्स्ट प्रॉपर्टी में पढ़ा था कि कोलाइडल पार्टिकल पे एक पर्टिकुलर चार्ज होता है, चाहे प्लस चार्ज हो चाहे माइनस चार्ज हो। अब अगर उस चार्ज को न्यूट्रलाइज कर दिया जाए तो क्या होगा? जब कोलाइडल पार्टिकल न्यूट्रल हो जाएँगे तो वांडर वॉल फोर्सेस के थ्रू वो करीब आएँगे और करीब आके एग्रीगेट बना के सेटल डाउन हो जाएँगे। सेटल डाउन होने का मतलब है ग्रेविटी उनके ऊपर काम करने लगेगी और वो प्रेसिपिटेट की फॉर्म में आ जाएँगे। इसी फिनोमेना को हम Coagulation कहते हैं। अब बेटा ये होगा कैसे? तो इसके लिए जो, अ, पहला तरीका है वो है addition of electrolyte. Electrolyte add करके हम लोग कोलाइडल पार्टिकल के चार्ज को न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। तो चलिए समझते हैं इसको। When an electrolyte is added to colloidal sol, the particles of sol interact with the oppositely charged ions of electrolyte and get neutralized. जैसे अभी आपने देखा था कि, अ, जो हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड होता है या जो फेरिक हाइड्रोक्साइड होता है वो पॉजिटिवली चार्ज सोल का एग्जाम्पल है। अब सोचिए, पॉजिटिवली चार्ज सोल का एग्जाम्पल है तो अगर इस पॉजिटिवली चार्ज सोल की सॉल्यूशन में अगर हम सोडियम फॉस्फेट ऐड कर दें, सोडियम फॉस्फेट बेटा फॉस्फेट आयन होगा और फॉस्फेट आयन पे देखिए माइनस थ्री चार्ज है यानी निगेटिव चार्ज है, तो ये निगेटिव चार्ज फेरिक हाइड्रोक्साइड के जो कोलाइडल पार्टिकल हैं जिन पे प्लस चार्ज है उसको न्यूट्रलाइज कर देगा। अब जब कोलाइडल पार्टिकल न्यूट्रल हो जाएँगे तो ये एग्रीगेट बना के सेटल डाउन हो जाएँगे under the force of gravity और इससे कोलाइडल सोल का precipitation हो जाएगा। इसी फिनोमिना को हम Coagulation कहते हैं। हाँ, बस Coagulation टर्म हम तब यूज करते हैं जब इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन हाई हो, और flocculation टर्म हम तब यूज करेंगे जब इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन हम लो लें। ठीक है, यानी लो कंसंट्रेशन का इलेक्ट्रोलाइट डाला तो उसे flocculation बोलेंगे, हाई कंसंट्रेशन का इलेक्ट्रोलाइट डाला तो उसे Coagulation बोलेंगे। अब इलेक्ट्रोलाइट का जो आयन रेस्पॉन्सिबल होगा for the neutralization of charge on colloidal particle उसे कोगुलेटिंग आयन कहेंगे। जैसे आर्सेनिक सल्फाइड, एंटीमनी सल्फाइड, ये निगेटिवली चार्ज सोल होते हैं। <coughs> और निगेटिवली चार्ज सोल को कौन कोगुलेट करेगा? पॉजिटिवली चार्ज आयन, जैसे aluminium ion, barium ion, sodium ion. तो ये जो पॉजिटिवली चार्ज आयन है ये आर्सीनियस सल्फाइड के कोगुलेटिंग आयन है। जैसे अभी आपने फेरिक हाइड्रोक्साइड देखा था, इसके कोगुलेटिंग आयन कौन होंगे? निगेटिवली चार्ज्ड आयन, क्योंकि उसमें प्लस चार्ज है, जैसे फॉस्फेट आयन, सल्फेट आयन और क्लोराइड आयन। ओके, तो पॉजिटिवली चार्ज सोल का कोगुलेटिंग आयन कौन होगा? Negatively charged ion. Negatively charge sol का कोगुलेटिंग आयन कौन होगा? Positively charged ion. अब एक साइंटिस्ट थे हार्डी एंड शुल्ज, दो साइंटिस्ट थे बेसिकली, इन्होंने अपना एक रूल दिया था, उसे हार्डी शुल्ज लॉ कहते हैं। और उन्होंने बताया था कि जो कोगुलेटिंग पावर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट है वो कोगुलेटिंग आयन की वैलेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। जैसे निगेटिवली चार्ज सोल को सबसे जल्दी कौन कोगुलेट करेगा? जिस पे प्लस चार्ज सबसे ज्यादा हो, यानी एल्युमिनियम आयन। तो एल्युमिनियम आयन की कोगुलेटिंग पावर इन तीनों में सबसे ज्यादा हुई। ऐसे ही पॉजिटिवली चार्ज सोल को सबसे जल्दी कौन कोगुलेट करेगा? जिसपे माइनस चार्ज सबसे ज्यादा हो, यानी फॉस्फेट आयन की कोगुलेटिंग पावर सबसे ज्यादा हुई। ठीक है बेटा, तो बहुत आसान है हार्डी शुल्ज लॉ, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आता है। तो ये होता है बेटा coagulation. तो अच्छे से आप ध्यान रखिएगा कि अगर निगेटिवली चार्ज्ड आयन है किसी इलेक्ट्रोलाइट का हम यूज कर रहे हैं तो उससे किसका precipitation होगा? पॉजिटिवली चार्ज सोल का, and vice versa. Vice versa का मतलब negatively charged ion of electrolyte positively charge sol को कोगुलेट करेगा और positively charged ion of electrolyte negatively charge sol को कोगुलेट करेगा। तो इसी को हम coagulation कहते हैं।